बोल श्री Prannath प्यारे, बोल श्री Satguru महाराज। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, अभी हमने ज्योत्सना माता जी के द्वारा एक प्रकरण की चर्चा सुनी जिसमें ब्रह्म सृष्टियों को उनका फर्ज, उनका कर्तव्य याद दिलाया गया। और, और जब ये कर्तव्य याद दिलाया जा रहा था तो महामती जी ने कहा उस प्रकरण की अंतिम चौपाई में कि ले साख धनी फुरमान की, महामत कहें पुकार, समझ सको सो समझियो, या यार या सिरदार। महामती जी ने कैसे कहा, ब्रह्म सृष्टियों को कैसे याद दिलाया? ले साख धनी फुरमान की, धाम धनी का जो आदेश है उसकी साक्षी लेकर के ब्रह्म सृष्टियों को समझाया, उनको अपना कर्तव्य याद दिलाया। और इतना होने के बाद भी क्या कह रहे हैं, थोप नहीं रहे हैं कि जबरदस्ती करना है, तुम्हें करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं। क्योंकि मैं बार-बार एक बात कहा करता हूं कि राज्य को पाने के रास्ते में सबको अपनी-अपनी यात्रा खुद करनी होती है, कोई किसी के बदले यात्रा नहीं कर सकता और इस यात्रा में जबरदस्ती भी कोई नहीं कर सकता। हाँ, कभी-कभी जब राज्य को लगे कि ये माया में कुछ ज़्यादा ही जा रहे हैं, तो स्वयं ही राज्य की तरफ से या फिर राज्य का जोश है ना जबराइल, उसकी तरफ से कभी महाजी भाई की तरह हो जाए या लालदास जी की तरह जहाज डूब जाए, वो अलग चीज़ है। वरना कहीं पर भी जाहिरी रूप में राज्य ने सीधे ये नहीं कहा कि तुम्हें करना ही होगा। उन्होंने इतना कहा कि समझ सको सो समझियो, यदि समझ में आ जाए तो ठीक है, वरना माथे लेसे तेने कहूँ छु, बीजा माँ करजो दुख, तमे तमारी माया माहे सहजे भोगवजो सुख। ये लास्ट है, अंतिम है ये।
जो ये बात कही गई कि समझ सको सो समझियो अथवा माथे ले से तेने कहूँ छो बीजा माँ कर जो दुख, ये होता है ना कि समझा समझा करके अब थक गए हैं, परेशान हो गए हैं, अब कोई रास्ता नहीं दिख रहा है कि जबरदस्ती तो चलाया नहीं जा सकता है कि देख आंखा खोल, अभी चौपाई सुना ना हमने, देख तो निस्बत अपनी, मेरी रूह तो आंखा खोल, वहां भी शब्द से ही प्रेरित किया गया है। जबरदस्ती ऐसे बंद आंखों को आकर, आकर के कोई फाड़ नहीं देगा हमारे। सुनने में हास्यास्पद लग सकता है, हंसी आ सकती है, लेकिन अवस्था तो शर्म आने वाली है कि जब जिस तन में अक्षरातीत विराजमान है, जिसके अंदर धामधनी विराजमान होकर के कह रहे हैं, समझा रहे हैं, और उसके बाद उनको ये कहना पड़े कि चलो मैंने अपने तरफ से समझा दिया है, राज्य का आदेश समझ करके, मूल स्वरूप का आदेश समझ करके, आपको समझना है तो समझो, वरना मैं क्या ही कर सकता हूँ। यही तो भाव है ना इस चौपाई का कि समझ सको सो समझियो या यार या सिर तार, वरना दूसरा क्या भाव है। इतने से भी नहीं हुआ। आज शायद आज दोपहर की चर्चा ही होगी कि जिसमें मेरे ख्याल से आपने चर्चा की थी दोपहर में? नहीं, दोपहर में या कल की चर्चा में एक प्रसंग आया था जिसमें ये कहा गया कि राज्य तो अपनी आशिकी निभा रहे हैं, राज्य अपनी आशिकी निभाने के लिए उन्होंने अपने तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी। यहाँ पहले तो ये दर्शा रहे हैं इस प्रकरण में कि समझ सको सो समझियो या यार या सिरदार, अब मैं आगे कुछ नहीं कहूंगा, अब तुम इस लायक हो या फिर अब तुम्हें कुछ कहना अब बचता नहीं है, यहां तक कह दिया। लेकिन उसके बाद भी राज्य को क्या लग रहा है कि शुद्ध तो नहीं कछु साथ को, पर तो भी अपने सजन ऐसा जान करके, ऐसा समझ करके अब अगले प्रकरण में क्या कह रहे हैं कि इतना मैंने कहा लेकिन फिर भी तो भी घाव न लग गया रे कलेजे। अब हम अगले प्रकरण में पहुंच रहे हैं कि तो भी घाव न लग गया रे कलेजे, न लग गया रे कलेजे। एक बार नहीं, दो बार कह रहे हैं। दो बार क्यों कहा? एक संस्कृत में उक्ति कही जाती है कि द्विबद्धम सुबद्धम भवति। जैसे आप में से हर कोई, जैसे कभी आप कट्टा बांधते ना, बोरा बांधते, तो एक बार बांधते हैं, दो बार क्यों बांधते हैं? खुले ना, है ना। दो बार गांठ बांधने का मतलब कि पक्का हो जाए, है ना, दृढ़तापूर्वक। जैसे बहनें राखी बांधेंगी तब भी एक बार नहीं बांधती, दोबारा बांधती हैं ताकि खुले ना। इसी तरह से यहाँ दोबारा कहा जा रहा है, पहले कह रहे तो भी घाव न लग गया रे कलेजे, फिर आगे कह रहे न लग गया रे कलेजे, कि घाव लग ही नहीं रहा है, न जाने क्यों नहीं लग रहा है।
और आगे कह रहे हैं जो एते देखे धनी गुण। धनी जी के इतने गुणों को देख करके भी, इतने गुण कैसे कि जब ऊपर ही कह दिया, वैसे तो अनेक तरह से समझ सकते हैं इसको, लेकिन बिल्कुल पास की चौपाई लेकर के ही मैं समझा रहा हूं कि जब पहले तो कह रहे हैं कि समझ सको सो समझियो, उसके बाद भी उन्होंने साथ नहीं छोड़ा। और इतना गुण देखने के बाद भी हमारे हृदय को, हमारे कलेजे को घाव नहीं लग रहा है। कलेजे में घाव लगने का मतलब क्या होता है? चोट लगना। और कलेजा जो होता है वो बहुत ही सेंसिटिव माना जाता है, उसमें यदि कोई चोट लगे तो उसका असर बहुत लंबे समय तक रहता है। तो यहाँ क्या कहा जा रहा है कि धामधनी ने जो गुण किए हम पर, उन गुणों को हम याद नहीं रख पा रहे हैं, हम तो तुरंत भूल जा रहे हैं। इसीलिए कह रहे हैं कि कलेजे में घाव नहीं लग रही है। आगे कहते हैं कोट ब्रह्मांड जाकी पलथे पैदा। अब राज्य के लिए इंद्रावती जी कह रहे हैं कि जो एते देखे धनी गुण, कोट ब्रह्मांड जाकी पलथे पैदा, सो चाहे हमारा दर्शन। कि हम हम पर राज्य ने कौन सा गुण किया, कौन से उपकार किए, कि हम ब्रह्म सृष्टियों को इतनी शोभा दे दी कि जिसकी इच्छा से पल भर में ऐसे कोट ब्रह्मांड, करोड़ों ब्रह्मांड बनते हैं और मिटते हैं। हम कहते हैं ना, कोट ब्रह्मांड नजरों में आवे, खिन में देख के पल में उड़ावे। तो ऐसे खिन में देख करके पल में उड़ा देने वाले अक्षर ब्रह्म भी किसके दर्शन के लिए आते हैं? सो चाहे हमारा दर्शन, ब्रह्म सृष्टियों के का दर्शन पाना चाहते हैं। राज्य को तो भले ही आधी तरफ से तो देख ही रहे थे, एक तरफ के गाल का तो दर्शन हो ही रहा था, ब्रह्म सृष्टियों को नहीं देख पा रहे थे ना। तभी तो क्या कह रहे, अक्षरातीत के मोहल में प्रेम इश्क बरतत सो सुध अक्षर को नहीं किन विध केली करत। और बीतक में जो दूसरा प्रकरण है महाकारण वाला, उसमें क्या कहा कि एक खेल देखन की इच्छा उपजाई दोए, अक्षर और संयन को आदि अनादि फल कयो सोए। तो उसमें अक्षर ब्रह्म को कौन सी इच्छा हुई? ब्रह्म सृष्टियों का खेल देखने की। तो सोचे कि हमको राज्य ने कितनी बड़ी शोभा दे दी कि जो, जो लीला वो देखना चाहता है उसमें तो हम खेल रहे हैं।
और इतना होने पर भी हमारे हृदय को चोट नहीं लग रही है। राज जी ने ब्रह्म सृष्टियों को शोभा इतनी दी है, भले ही हमने कुछ किया हो या न किया हो, हम स्वयं अपने हृदय में हाथ रख के, अपने दिल में हाथ रख के बताएं कि राज जी ने जितनी बड़ी शोभा हमें दी है उतना कुछ हमने किया है? कुछ भी उस लायक? कहने को हम क्या क्या कहते हैं कि लाडलियां लाहूत की जाकी असल चौथे आसमान, बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे। सुभान कौन है? सुभान मतलब प्रिय तो होता है, प्यारा होता है। वो श्यामा जी के लिए भी प्रयोग हो सकता है, राज जी के लिए भी प्रयोग हो सकता है। और सिफत मतलब प्रशंसा, महिमा। अब राज जी हमारी प्रशंसा करे या श्यामा जी हमारी प्रशंसा करे, ऐसा हमने क्या किया है? कुछ किया है? कुछ भी, एक परसेंट भी। इसी तरह से हमने कई जगह पे कहा होगा या कई बार ये चौपाई भी सुनी होगी कि त्रिगुण हमारे खिलौने। त्रिगुण कौन है? ब्रह्मा विष्णु महेश। ब्रह्मा जी दिन रात अपने मुखारविंद से चारों Veda ओं के मंत्र से उस परमात्मा की स्तुति करते हैं। ठीक है, पहला। विष्णु जी उस परमात्मा को प्राप्त करने के लिए ध्यान करते रहते हैं और उस ध्यान में बाधा ना हो इसलिए लक्ष्मी जी को भेज देते हैं पृथ्वी लोक का भ्रमण करने आओ। हमने पढ़ा है ना प्रकाश की वाणी में। और शिव जी उस परब्रह्म की लीला को देखने के लिए, जानने के लिए साठ साठ हजार वर्षों की, साठ मिनट नहीं, हमसे तो साठ मिनट कहा जाएगा कि ध्यान में बैठो, नहीं बैठा जाता है। छह घंटा तो बहुत दूर की बात है। शिव जी उस परमात्मा को पाने के लिए साठ साठ हजार वर्षों की समाधि लगाते हैं। अब बताइए कि इन तीनों में से किसकी रहनी या किससे हमारी रहनी बेहतर है? त्रिगुण में से किसी के किसी से भी रहनी है हमारी? वैसे देखा जाए तो शोभा राज जी ने हमें दे दी। वो शोभा क्यों मिली? निस्बत के कारण, है कि नहीं? निस्बत है हमारे साथ, तो ये तो फिर एक तरह से जैसे दुनिया में आरक्षण होता है ना, रिजर्वेशन, वैसा ही हो गया ना।
कि ब्रह्म सृष्टि राज्य की अर्धांगिनियां हैं तो शोभा मिल गई बिना कुछ किए। अच्छा, राज्य तो शोभा दे रहे हैं क्योंकि उनको अपनी आशिकी निभानी है, लेकिन शोभा जैसी दी है वैसी इज्जत होती है कि नहीं होती? जैसे एक कहावत, एक बात कही जाती है दुनिया में कि जो मूर्ख पत्नी होती है वो पति को नौकर समझती है और स्वयं क्या बन जाती है फिर? नहीं, मालकिन नहीं बन सकती। हाँ, नहीं, क्यों, क्या, क्यों नहीं बन सकती मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे भारतीय परंपरा में जैसे डॉक्टर है, डॉक्टर की पत्नी भले ही अंगूठा छापो उसको डॉक्टर आइन कहते हैं। हाँ, पंडित की पत्नी भले ही निरक्षर भट्टाचार्य हो लेकिन उसको पंडिताइन कहा जाता है। मास्टर जो होता है उसकी पत्नी को मास्टराइन कहा जाता है। नौकर की पत्नी क्या हुई फिर? नौकरानी हुई। और जो समझदार पत्नी होती है वो अपने पति को राजा की तरह रखती है, तो स्वयं क्या कहलाएगी? रानी कहलाएगी। अब हमने क्या किया कि राज्य तो हमें शोभा दे रहे हैं हर तरह से, लेकिन हम अपने प्रियतम की शोभा को मिट्टी में मिला रहे हैं। सोचिए, एक दुनिया वाले के नजर से देखिए कि अगर दुनिया वालों को ये पता चला कि हम, हम मतलब सभी, हम ब्रह्म सृष्टि हैं, हमारे प्रियतम अक्षरातीत श्री राज जी हैं, और राज जी ने हमारे बारे में कह रखा है कि लाडलियां लाहूत की जाकी असल चौथे आसमान, अथवा ये वही ब्रह्म सृष्टियां हैं जिनकी वजह से पूरे संसार को मुक्ति मिलना है। दुनिया वाले हमें देख करके क्या कहेंगे पता है? जैसी हमारी रहनी है, हमें देख करके कहेंगे कि अगर ऐसी रहनी वालों की वजह से मुक्ति मिल रही तो हमें मुक्ति नहीं चाहिए। कड़वा सच है, क्योंकि हमारी रहनी देखे ना हम। सोचिए, मैं सवाल पूछता हूं, जवाब देते जाना। गौतम बुद्ध को आप ब्रह्म सृष्टि कहे, कहते हैं कभी? नहीं कह सकते, क्योंकि है नहीं। लेकिन गौतम बुद्ध जैसी रहनी हम में से किसी की भी है? किसी की भी नहीं। गौतम बुद्ध के शिष्यों के जैसी भी नहीं है। स्वामी विवेकानंद जी जैसी है? नहीं है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी जैसी है? नहीं। या अब तक दुनिया में जितने भी ऋषि महर्षि मुनि हुए उनके जैसी रहनी है, उनके जैसी तपस्या है हमारी, उनके जैसी साधना भक्ति, उनकी जैसी सेवा है। लेकिन फिर भी हमें राज जी ने शोभा दी है, तो ये राज जी का हम पर गुण हुआ कि नहीं हुआ?
और इतना गुण देखने के बावजूद भी क्या कह रहे हैं कि तो भी घाव न लग गया रे कलेजे, जो एते देखे धनी गुण, कोट ब्रह्मांड जाकी पलथे पैदा, सो चाहे किसका दर्शन? हमारा दर्शन क्यों करना चाहेंगे? हमारा का मतलब क्या है पता है? आज सुंदर साथ में एक बहुत ही बड़ी गलत फहमी है कि कई बार तो मैंने देखा कि अपने नाम के आगे भी लोग परमहंस लगा लेते हैं खुद ही। हम भी वैसे ही हैं, हमने परमहंस नाम नहीं लगाया, लेकिन काम तो हम भी वैसा ही कर रहे हैं कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं। हम एक चौपाई बार बार कहते हैं कि हम तो दुनिया को क्यों आए हैं, दुनिया में दुनिया को मुक्ति देने के लिए आए हैं, अखंड करने के लिए आए हैं। तो क्या देखी रे हम दुनिया जो इनको न करूं। हमने अखंड करने के लिए क्या किया है ऐसा कि जिस कारण से दुनिया को अखंड मुक्ति मिलेगी? ऐसा कुछ किया है हमने? कुछ भी नहीं किया है। अब दुनिया की रहनी देखें, हम स्वयं की रहनी देखें, और एक तरफ ये देखें कि राज्य ने हमें जो शोभा दी है वो कितनी बड़ी दी है, तो हमें वैसे शर्म आनी चाहिए, लेकिन फिर भी नहीं आ रही है तो क्या करें? तो भी घाव न लग गया रे कलेजे बार बार। और कहते हैं ईमान ल्याओ सो ल्याइयो, कहूँ अनुभव की बात। महामती जी ने ऐसा ही नहीं कहा। कैसे कहा उन्होंने? अनुभव से। हमारा ज्ञान कैसा है? सुना हुआ, पढ़ा हुआ। महामती जी ने जो कहा वो अनुभव के आधार पर कहा। और क्या कहा? मोको मिले इन विधसों श्री धाम धनी साक्षात। महामती जी ने रास्ता बताया। जैसे पिछ-, पिछला प्रकरण हमने पढ़ा या पिछले प्रकरण की माता जी के द्वारा चर्चा सुनी कि क्या-क्या करना है, किस तरह से परीक्षा देनी है, किस तरह से सेवा के रास्ते पर आगे बढ़ना है, श्रद्धा समर्पण के रास्ते पर। दोपहर में हमने कुर्बानी के विषय में भी सुना। तो ये सब इंद्रावती जी बता करके ये साबित कर रही हैं कि मैंने इस तरह से राज्य को प्राप्त किया है। बाद में ईमान लाने वाले तो बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन पहले कौन ईमान लाएगा? कहने को ब्रह्म सृष्टियां ही ईमान लाएंगी ना। वाणी क्या कहती है कि कहती हूं उम्मत को सुनसी सब संसार। पूरी दुनिया के लोग सुनेंगे, लेकिन वास्तव में तो लाभ किसका होगा? जो लेसी यह विचार ऐसा कहा है। अब प्रसंग चल रहा था कि दुनिया में एक बीतक की चौपाई के आधार पर मैं उस प्रसंग को स्पष्ट करता हूँ। एक चौपाई है कि नदी किलकिला तीर पे उतरे परमहंस आए, तिनमें सिरदार अक्षरातीत देख अपना ठौर सुख पाए। अब इसमें क्या कहा है कि इसका भाव क्या है, किलकिला नदी के किनारे में परमहंस आए थे। परमहंस किसको कहते हैं? ब्रह्म सृष्टि को कहते हैं ना, है कि नहीं? लेकिन किलकिला नदी के किनारे पे जितने आए थे क्या वो सभी ब्रह्म सृष्टि थे? नहीं थे ना। सभा में यह सामूहिक रूप से कहा गया, शोभा दे दी गई कि ये ब्रह्म सृष्टि हैं या परमहंस हैं। परमहंस कहलाने की शोभा केवल ब्रह्म सृष्टियों को प्राप्त है, लेकिन केवल तारतम्य ज्ञान लेकर के सुंदर साथ में शामिल हो जाने से तो कोई परमहंस नहीं होता, क्योंकि परमहंस तो अवस्था का नाम है। परमहंस कोई दुनिया में पाया जाने वाला पद नहीं है, कोई पोस्ट नहीं है। परमहंस अवस्था का नाम है, तो वो वैसे ही नहीं हो सकता। परमहंस की अवस्था किसको कहते हैं? जब हम तीन शरीर से ऊपर उठ करके, स्थूल सूक्ष्म और कारण शरीर से ऊपर उठ करके जब हम हमारे जीव की भी शुद्ध अवस्था में होते हैं, उसको परमहंस अवस्था कहते हैं। लेकिन अब हम ये कहें कि नहीं हम सब तो परमहंस हैं, अब इसमें हम क्या करते हैं, एक चौपाई को हम अपने नजरिए से देखते हैं, जैसे ना जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ बताना, कोई भी सुंदर साथ बताए, आप ही बता दीजिए। ना जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए, मतलब सुंदर साथ के झुंड में कोई ब्रह्म, कोई भी ब्रह्म सृष्टि हो सकता है, ऐसा इसका अर्थ सब मानते हैं। लेकिन मैं इसको कैसे देखता हूं कि न जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए, मतलब सब तो नहीं है, पता ही नहीं कि कौन है। सब तो नहीं है का मतलब क्या है फिर कि सभी ब्रह्म सृष्टि नहीं है, कौन है वो पता नहीं। अगर पता लगाना हो तो कैसे लगाया जा सकता है? रहनी से। हाँ, हर जगह पर रहनी से भी स्पष्ट नहीं होता, क्योंकि कई बार जीवों की रहनी भी ब्रह्म सृष्टियों को शर्मा देने वाली होती है ना, जीवों की रहनी भी। जैसे एक उदाहरण में दूं, वैसे तो वो ईश्वरीय सृष्टि की वासना कही गई है। बराड़ परगने का एक ब्राह्मण था, है ना, सुखदेव ब्राह्मण, जो तू ही तू, तू ही तू, तू ही तू कर रहा था, वो उसको ईश्वरीय सृष्टि की वासना कहा, अंकुर माफक सुख लिया ऐसा कहा। या भाव सिंह को भी ईश्वरीय सृष्टि की वासना कहा गया, लेकिन क्या भाव सिंह जी जैसा प्रेम है हम में?
भाव सिंह जैसी भी सेवा भा-, सेवा भावना है? क्या सुखदेव ब्राह्मण जैसी तू ही तू की भावना है हम में? नहीं है ना। तो इसीलिए केवल राज्य ने शोभा दे दी, इस बात को लेकर के यदि हम खुश होकर के अपने आप में ही आत्ममुग्ध होते रहे, आत्ममुग्ध मतलब अंदर ही अंदर बस अपने आप में मस्त है कि नहीं हमें तो राज्य ने शोभा दे दी, हमने तो तारतम ले लिया, अब हम ब्रह्म सृष्टि हो गए। वो भजन गाते थे पहले, निज धाम की गाड़ी में हम जाएंगे, नहीं जाने को मिलेगा, क्योंकि जाने के लिए चाहिए टिकट। आप जा करके बैठ भी गए तो क्या होगा, टिकट है नहीं आपके पास। तारतम ज्ञान सिर्फ टिकट नहीं है। तो इसीलिए महामती जी ने इस प्रकरण में क्या कहा कि यदि आपको मेरी बात माननी है तो आप मानिए, क्योंकि मैं अनुभव से कह रहा हूं। यदि आपको नहीं मानना है तो जैसे ऊपर कहा कि समझ सको सो समझियो, या यार या सिरदार। अब यार और सिरदार कौन है? यार मतलब सुंदर साथ के लिए कहा गया है, दोस्त मित्र कहते हैं, साथी कहते हैं सुंदर साथ के लिए। सिरदार मतलब, सिरदार भी वैसे सुंदर साथ ही है, लेकिन सुंदर साथ में भी कुछ क्या होते हैं, जैसे अपने तप के बल पर, सेवा के बल पर, समर्पण के बल पर उनको अग्रगण्य होने की शोभा मिलती है ना। जो जागनी के राह में आगे चल रहे हैं उनको क्या कहा, सिरदार सुंदर साथ। और बाकी सब सामान्य सुंदर साथ हैं जो स्वयं चलो ज्ञान चर्चा सुन लिया, स्वयं का कर लेते हैं लेकिन दूसरों का नहीं कर पाते। सरदार मतलब होता है लीडर, है ना, जो सब सुंदर साथ का नेतृत्व कर रहा हो उसको कहा गया सिरदार। तो अब महामती जी कह रहे हैं कि अगर आप चाहे यार हो चाहे सिरदार हो, आपको यदि ईमान लाना है तो मैं अपने अनुभव से ये सब बातें आपको बता रहा हूं। और कह रहे हैं मोको मिले इन विदसों श्री धाम धनी साक्षात, मुझे साक्षात धाम धनी ये जो तरीका मैंने बताया उस तरीके पर चलने से, उस रास्ते पर चलने से मिले। और आगे कहते हैं पीछे ईमान सब ल्यावसी ए जो चौदे तबक। बाद में तो हर कोई ईमान ले आएगा क्योंकि लाना ही पड़ेगा। लेकिन कहते हैं अव्वल आकिन ब्रह्म सृष्टि का जिनमें ईमान इश्क। ब्रह्म सृष्टियां पहले यकीन ले आएंगी, पहले ईमान ले आएंगी। और उन ब्रह्म सृष्टियों का लक्षण क्या बताया, उनमें दो चीजें होंगी, एक होगा ईमान और एक होगा इश्क। इश्क मतलब प्रेम। अब प्रेम कैसे? आप में से, अब मैं प्रेम के विषय में थोड़ा सा जाता हूं। आप में से किसी को पूछे कि क्या आप राज्य से प्रेम करते हैं, आप क्या करेंगे, आप क्या कहेंगे जवाब में, क्या देंगे कि हाँ राज्य से प्रेम तो है, किसको नहीं होगा भला, है ना। लेकिन एक चौपाई कहते हैं, प्रेम छिपाए ना छिपे जो घट प्रगट होए, जो के मुख बोले नहीं नयन देत रोए रोए। यदि प्रेम है किसी के अंदर तो छिपाने से भी नहीं छिपती है, और हम तो दिखाने की कोशिश करें तब भी हमारे अंदर से तो प्रेम दिखता ही नहीं है। क्यों? प्रेम दिखाने की वस्तु नहीं है, लेकिन प्रकट अपने आप हो जाती है। कैसे प्रकट होगी? आप किसी से प्रेम करते हैं, एक उदाहरण के लिए मैं आपसे कहूं कि मैं आपसे बहुत प्रेम करता हूं, आपको कैसे यकीन होगा मेरे प्रेम पर? जैसे मेरे घर में आप आए, मैं शब्दों से ये दिखाऊं कि अरे आप आए मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं तो आप, आपको बहुत चाहता हूं, बहुत प्रेम करता हूं, इतना कह दिया एक बार। उसके बाद आप घर में बैठे हुए हैं, मैं आपसे बात ही नहीं कर रहा, मैं अपना मोबाइल चला रहा हूँ, गेम खेल रहा हूँ। मुझे भूख लगी तो मैं चला गया अकेले कहीं पर, घर में इसलिए खाना नहीं बनाया था कि आपको देना ना पड़े, मैं कहीं बाहर चला गया, खाना खाया, वापस आया, और आपको मैं पूछता हूँ कि खाना खा कर के आए हो कि घर जा कर के खाओगे, है ना? तो मैं आपके लिए कुछ भी ना करूं और उसके बाद मैं मुख से कहूं कि आप तो मुझे बहुत प्यारे हो, अब आपको भूख लग रही थी उसमें भी मैंने नहीं पूछा। अच्छा, आप थोड़े ज़रूरतमंद से दिख रहे थे, आप मुझे लग रहा था चेहरे से पता तो चल रहा था कि किसी वजह से परेशान है, लेकिन मैंने सोचा कि अगर मैं पूछूं तो बता देंगे, बता देंगे तो सहयोग मदद करना पड़ेगा, सेवा करनी पड़ेगी, इसलिए मैंने पूछा ही नहीं, टाल मटोल करता रहा। और उसके बाद में जब मुझे लगा कि नहीं अब और कोई बहाना नहीं बना सकता, तो मैंने आपको कहा कि सुंदर साथ जी अब ना मुझे ना बहुत ज़रूरी काम है, मुझे बाहर निकलना है, मुझे कहीं बाहर जाना है, ज़रूरी काम है, मैं ना आपसे बाद में मिलता हूँ, ऐसा कह के मैं चला गया और थोड़ा दूर गया और प्रतीक्षा करते रहा आपके वापस जाने की, और फिर वापस मैं घर आया आप जब घर से निकल गए। अब ये सारी बातें अगर आपको पता चल जाए कि मैंने जानबूझ करके ऐसा किया, तो आप मानेंगे कि मैं आपसे प्रेम करता हूँ? नहीं मानेंगे। अच्छा, अब आपके हिसाब से बताइए कि प्रेम होता है अगर तो क्या होना चाहिए? कि जिससे प्रेम है, जिसके प्रति प्रेम है, सबसे पहले तो उसको परेशान होते हुए हम नहीं देख सकते, है ना। उसकी आवश्यकताएं हम पूरी करेंगे, है कि नहीं, उसकी सेवा करेंगे, उससे बातें करेंगे, उसको हम याद करेंगे। यदि वो सामने से कभी फ़ोन नहीं करेगा तो हम फ़ोन करके हालचाल पूछेंगे। ऐसा ही होता है ना प्रेम में। प्रेम को व्यक्त कैसे किया जाता है? शरीर से। प्रेम होता कहाँ है? हृदय में। व्यक्त करने का साधन क्या है? शरीर। लेकिन शरीर में सिर्फ जुबान नहीं आती है। हम प्रेम को कैसे व्यक्त करते हैं? जुबान के द्वारा।
अब इसको राज्य पर घटाएं इसी चीज को। अब हमें राज्य से प्रेम है तो हम राज्य से बात करना चाहेंगे कि नहीं चाहेंगे? जिससे प्रेम होता है उससे बात करने की इच्छा होती है। बातें कैसे होंगी? चितवनी के माध्यम से, ठीक है। अच्छा, राज्य को किसी चीज की जरूरत तो है नहीं, लेकिन प्रेम करने वाले को एक बात हमेशा ध्यान रखना चाहिए, और ये मैं प्रत्येक सुंदर साथ से कहना चाहूँगा जो यहाँ पर उपस्थित हैं या चाहे बाद में सोशल मीडिया के माध्यम से देखने वाले हैं, हमारा प्रेम सिर्फ राज्य से नहीं है, हमारा अनादि संबंध तो सुंदर साथ के साथ भी है ना, ब्रह्म सृष्टि के साथ भी है। सच्चा प्रेम किसको कहते हैं? किसी फकीर ने कहा कि महबूब के महबूब से भी मोहब्बत हो जाए उसको सच्ची मोहब्बत कहते हैं। मतलब क्या, समझ में आया कि नहीं आया? महबूब के महबूब से भी मोहब्बत हो जाए उसको सच्ची मोहब्बत कहते हैं। इसको सरल भाषा में अगर मैं कहूं तो जिसको हम प्रेम करते हैं वो जिस जिससे प्रेम करता है उन सबसे भी हम प्रेम करने लग जाएं तो उसको सच्चा प्रेम कहते हैं। तो राज जी दूसरे ब्रह्म सृष्टियों से प्रेम करते हैं कि नहीं करते? करते हैं। उन्होंने क्या कहा? रह ना सकूं मैं रूहों बिन कहा कि रूह बिन कहा है? रूहों बिन कहा है ना, मतलब तो बहुवचन है, मतलब सभी ब्रह्म सृष्टियों से वो प्रेम करते हैं। तो हमें किस किस से प्रेम करना चाहिए? सुंदर साथ से भी प्रेम करना चाहिए। अब मैं फिर से मूल मुद्दे पर आता हूं कि राज्य की तो कोई आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन ब्रह्म सृष्टि की तो है, सुंदर साथ की तो है। अच्छा, अब सुंदर साथ की आवश्यकता क्या है अभी? कि मुझे नहीं लगता कि कोई सुंदर साथ ऐसा है जिसको खाने पीने में तकलीफ है, है ना। हाँ, अगर तकलीफ है तो उसका भी हमें निराकरण करना चाहिए। लेकिन आज कई ब्रह्म सृष्टियां ऐसी हैं जो भले ही संसारिक रूप से संपन्न हो, लेकिन राज्य की पहचान उस तक नहीं पहुंची है। तो हमारा प्रेम क्या कहता है? क्या कहता है हमारा प्रेम? कि जो ब्रह्म सृष्टि राज्य की पहचान से दूर है उसको राज्य की पहचान देना, ये भी प्रेम है कि नहीं? क्योंकि सोचिए कि आप किसी ब्रह्म, आप मुख से तो ये कहें कि मेरा ब्रह्म सृष्टियों से प्रत्येक सुंदर साथ से प्रेम है, लेकिन एक किसी ब्रह्म सृष्टि को सोई हुई अवस्था में छोड़ करके हम अपने जगह पर जा कर के बैठ गए कि चलो हम तो जागृत हैं, परमधाम जाने की ट्रेन खड़ी है, हम जा कर के बस बैठे हुए हैं कि उसको जब जाग आना होगा आ जाएगा, तो ये हमारा प्रेम हुआ।
नहीं हुआ ना। तो यदि हमारा प्रेम ब्रह्म सृष्टियों से भी है तब भी कर्तव्य क्या बनेगा कि हमें उसको भी जगाना है। तो सबसे पहले राज्य से बात करना, ये प्रेम है चितवनी के माध्यम से। दूसरे सुंदर साथ की सेवा के लिए हमसे जो भी बन पड़े वैसी सेवा करना, ये है प्रेम, है ना। अब सेवा में एक ही प्रकार की नहीं है, अनेक प्रकार से सेवा होती है ना। कैसे कैसे सेवा होती है? तन मन और धन से सेवा कही जाती है। लेकिन ये सारी सेवा की पहचान कब होती है? जब बीच का जो पर्दा है ना हमारा अज्ञानता का, वो समाप्त हो जाता है तब। वाणी क्या कहती है? मुक्ति सेवा तूने सु कहूँ जेतु अंतर आड़ो टाल, अनेक विध सेवा तणी तूने उपज से तत्काल। तब फिर जैसे एक माँ है, माँ को बच्चे से प्रेम है तो चेहरा देख करके भी माँ कह सकती है कि ये बच्चा परेशान है या नहीं, ये बच्चा भूखा है या इसका पेट भरा हुआ है। माँ ऐसे पूछ पूछ लेती है कि क्यों परेशान है, भले ही दिल में ये पता ना चले कि परेशान क्यों है, लेकिन इतना तो पता चलता है कि परेशान है, है ना। क्यों? क्योंकि उसको उससे प्रेम है। वो जिससे होता क्या है कि जिससे प्रेम होता है हम या हमें, या जिसको हम प्रेम करते हैं उसके साथ हमारा जो ध्यान है वो बना रहता है। जब बात ध्यान चितवनी की करते ना, वो भी तो वही है ना कि राज्य से हमारा प्रेम है तो हम ध्यान कर सकते हैं ना, अन्यथा अगर प्रेम ही ना हो तो कितना भी आंख बंद करके बैठे वो तो शरीयत ही होगी, हो कि नहीं? प्रेम के साथ किया गया शरीयत भी उपासना में बदल जाता है, तरीकत में बदल जाता है, और बिना प्रेम के किया गया ध्यान भी शरीयत ही होता है। तो चाहे आप चितवनी करें, चाहे आप सेवा करें, सब के सब इसीलिए कि हम राज्य से प्रेम करते हैं। चौपाई क्या कह रही थी कि अव्वल आकिन ब्रह्म सृष्टि का, जिनमें ईमान इश्क, ब्रह्म सृष्टियों के अंदर ईमान भी होता है और इश्क भी होता है। इश्क किसके प्रति होता है? राज्य के प्रति और सुंदर साथ के प्रति इश्क होता है। और ईमान किसके प्रति होता है? राज्य की वाणी के प्रति, क्योंकि वाणी ही तो पहचान देती है ना। दोपहर में हमने स्वामी जी की चर्चा में क्या सुना कि वाणी के खिलाफ कोई कुछ भी कहे नहीं समझना, नहीं सुनना। वाणी के विरुद्ध में साक्षात राज्य भी आकर के कहे और वाणी के विपरीत हो तो नहीं मानना, ऐसा राज्य ने करके दिखाया लक्ष्मीदास जी के प्रसंग में, ये भी हमने सुना। तो जहां बात आई ईमान और इश्क की, हमें राज्य के प्रति ईमान पर दृढ़ रहना है। और जो जिस प्रेम की हम बात करते हैं, हमारे हृदय में प्रेम आए तो फिर कोई सिखाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
हमने दोपहर की चर्चा में भी जिन आशिक मासूक का दृष्टांत सुना, जिन प्रेमी प्रेमिकाओं का दृष्टांत सुना, उनको किसी ने सिखाया वैसा मैंने कहीं नहीं पढ़ा आज तक कि शशि पुन्नू को एक दूसरे को किसी ने आकर के ट्रेनिंग दी हो कि प्रेम कैसे किया जाता है, हुँ? सेवा कैसे की जाती है, किसी का ख्याल कैसे रखा जाता है, किसी के प्रति विरह कैसे हो जाता है, तो सिखाया नहीं आता ना। क्या कहते हैं, प्रेम सिखाए ना सीखे ना, नहीं सीखा जा सकता है, अपने आप ही वो हो जाता है। लेकिन तो होता कब है, जब पहचान हो। पहचान होती है यहाँ वाणी के द्वारा, लेकिन वाणी पे ईमान होना तो ज़रूरी है ना, इसलिए ब्रह्म सृष्टियों के अंदर ही वो ईमान होता है और वो इश्क होता है। अब जब हमने ये दावा लिया है कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं तो हमारे अंदर भी वो प्रेम होना चाहिए। इसीलिए मैं सभी सुंदर साथ से यही आग्रह करना चाहूँगा कि यदि हमने दावा किया है कि हम ब्रह्म सृष्टि हैं, हमारे अंदर राज्य के लिए प्रेम है, तो वो प्रेम दिखे, चेहरे पे दिखे, व्यवहार पे दिखे। हमने तो क्या किया कि परमधाम में तो हमारा प्रेम ब्रह्म सृष्टियों के प्रति भी है ना, वहाँ पर हर रूह हर आत्मा एक दूसरे को स्वयं से अनंत गुना ज़्यादा चाहती है। इसलिए हम जैसे दोपहर का भोग लगाते हैं ना, राजभोग, तो उसमें क्या है, एक ले चली शाक कटोरी, तापे छीन ले चली दूसरी, है ना। ऐसे करते करते सब खींचते चले जाते हैं, कटोरी छीनते चले जाते हैं। लेकिन उसमें एक और चरण आता है कि पर रोष न काहू किन पे, कोई किसी से रोष नहीं करता, कोई किसी से गुस्सा नहीं होता, नाराज नहीं होता, क्योंकि वहाँ तो सभी एक स्वरूप है। कहते हैं ना, आत्म सहुनी एकज दिशे जुजवी ते दिशे दिया। भले ही ये योगमाया के संदर्भ में है, लेकिन परमधाम में भी परात्म के तन अलग अलग हैं, लेकिन सभी तो आत्मस्वरूप ही हैं। अच्छा, उसी परमधाम में उसी परात्म को तो हम कैसे बैठे वहां पे? कहते हैं ना, दाड़िम की कलियों की तरह बैठे हुए हैं, एक दूसरे को गले लग करके बैठे हैं। अच्छा, वहां पर जब गले लग करके बैठ रहे थे तो एक चौपाई आती है कि महामती कहे हंसे हक देख मोमिनो हाल। ठीक है, ब्रह्म सृष्टियों की हालत को देख करके तब राज्य हंस रहे थे। महामती कहे बैठियां देख के हक हंसत है हम पर, कहे देखो इन विध खेल में भेलियां रहे यूं कर, कि यहाँ पर इस तरह से इकट्ठा होकर के बैठी हैं। ये दृष्टांत मैं बार बार देता हूँ कि परमधाम में ब्रह्म सृष्टियाँ ऐसे करके गले लग करके बैठे हैं, और यहाँ पर हम कहें कि ब्रह्म सृष्टियाँ आपस में भी प्रेम करती हैं, हमारा परमधाम का प्रेम है, और वहाँ गले लग करके बैठे, यहाँ पर वही गला दबाने के लिए तैयार हो एक दूसरे का।
तो ये कैसा प्रेम है? इसलिए हमारे हृदय में सुंदर साथ के लिए भी प्रेम हो। जैसे ही हमारे हृदय में राज्य और सुंदर साथ के लिए प्रेम आएगा, फिर ऐसे यहाँ बैठ करके जैसे अभी चर्चा सुन रहे हैं ना बार बार, ये सुनने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर हमें अपने आप ही कहते हैं ना, अनेक विध सेवा तणी तूने उपज से तत्काल अपने आप ही उत्पन्न होगा। गांगजी भाई जी को किसने सिखाया? कोई सिखाने गया वहां पर? पहचान हुई, ईमान आया, प्रेम आया, उसके बाद और कुछ सिखाने की जरूरत पड़ी ही नहीं। जिन जिन ब्रह्म मुनियों का नाम आया है अभी तक में, उनको ट्रेनिंग देने कोई नहीं गया। लेकिन आज हम जब से होश संभाला है तब से वाणी सुन रहे हैं, तब से हम सेवा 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 सेवा। सरकार से भी बार बार कहते हैं कि वाणी मंथन सेवा और चितवनी का कोई विकल्प नहीं है, रहने का कोई विकल्प नहीं है। न हमसे वाणी मंथन हो पा रहा है। अभी माता जी ने वाणी को घर में पधराने की बात की, अब मंथन की तो बात ही छोड़ दीजिए, जब पधराया ही नहीं है तो, है ना। हमने तो सोच लिया चलो ना रहेगा बांस ना बजेगी। तो वाणी की बांसुरी अपने घर में पधराइए, बजाइए और सुनिए, ठीक है। और वाणी मंथन सेवा चितवनी का कोई विकल्प नहीं, उस विषय में बात हो रही थी कि ना हमने वाणी मंथन किया, न हमने सेवा को अपने जीवन में बसाया। बात तो हम बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन जैसे ही बात आए सेवा की, एक उदाहरण मैं देना चाहूँगा। मैं ये नहीं कहता कि आप लाखों रुपए दीजिए तभी सेवा कही जाएगी। आपके पास यदि सौ रुपए देने की सामर्थ्य है, सौ दीजिए, वो भी सेवा ही है। लेकिन हम राज्य से बेईमानी करते हैं, दुनिया से ईमानदारी दिखाना चाहते हैं, राज्य से बेईमानी करते हैं, वो गलत है। कैसे? जैसे एक उदाहरण के लिए, आजकल तो बर्थडे मनाने का चलन है ना, जन्मदिन मनाते हैं तो केक काटते हैं, उसमें मोमबत्तियां लगाते हैं, फिर बलून वगैरह लगाते हैं, डेकोरेशन करते हैं, और फिर उस केक को क्या करते हैं, खाते कम बिगाड़ते ज़्यादा है। तो कितना खर्च होता है? कम से कम हजार रुपए का तो खर्च होता ही होगा। यदि आपको बहुत छोटी पार्टी देनी हो तब भी कम से कम हजार। लेकिन जब बात आती है राज्य की सेवा की, अभी ज्योत्सना माता जी ने तो पाँच सौ रुपये के लिए आह्वान किया, लेकिन उसमें भी बीस लोग भी नहीं मिलते। पहला। दूसरा कि दुनिया, जब किसी के घर में किसी की शादी हो रही होती है, सुंदर साथ में भी, तो सिर्फ प्रेस्टीज के लिए, सिर्फ इज्जत के लिए कि दुनिया के सामने हमारी इज्जत का कचरा ना हो, फालूदा ना हो, तो हम क्या करते हैं, लाखों रुपए पानी की तरह बहा देते हैं। लेकिन यदि कहा जाए सेवा के लिए, तो हम उन लाखों में से लाख, एक लाख देने के लिए भी राज्य के लिए हम नहीं दे सकते। अच्छा, बीतक में एक प्रसंग आया है, समय तो वैसे पूरा हो रहा है, बर्तन बजा बजा करके इशारा ने मत देना। तो बीतक में एक दृष्टांत आया गीदड़ की पीठ का। सुंदर साथ बुरा मत मानना, गीदड़ की पीठ का अर्थ क्या किया है कि धर्म की जिम्मेदारी को उठाने में कमजोर होगा, उसको गीदड़ की पीठ का कयामत के निशान में। हमारी रहनी भी तो कुछ ऐसी है ना कि दुनिया के लिए हम लाखों रुपए, अच्छा मोबाइल में रिचार्ज प्रत्येक महीने कितना कराते हैं? हाँ जी, एक महीने का नहीं, 600 में तो 3 महीने का हो जाता है वैसे। एक महीने का मिनिमम 200 रुपये का रिचार्ज करते हैं, लेकिन क्या हम राज्य के लिए प्रत्येक महीने 50 रुपये भी अलग करके रखते हैं कि ये ये मेरे तरफ से राज्य के लिए करते हैं? नहीं। ठीक, कहीं हम थिएटर घूम जाते हैं पिक्चर देखने के लिए तो दो दो सौ रुपये से कम की तो टिकट आती नहीं होगी। फिर अंदर जाते हैं, वहाँ जो कुछ भी खाना वाना खाना, कहीं भी घूमने जाएं हज़ारों रुपए का खर्च करते हैं। मैं मैं ये नहीं कहता कि आप लोग घूमना बंद कर दीजिए, लेकिन जितनी ईमानदारी हम मनोरंजन करने में करते हैं ना, दो शब्द हमेशा याद रखना, एक शब्द है मनोरंजन और एक है आत्मरंजन। मन को रंगना दुनिया की वृत्तियों से हम करते हैं, लेकिन आत्मा को रंगने के लिए क्या चाहिए? सेवा, प्रेम, चितवनी, समर्पण, श्रद्धा, है ना। तो मनोरंजन के लिए हम जितना खर्च करते हैं, आत्मरंजन के लिए उससे कम होना चाहिए कि ज़्यादा होना चाहिए? मन का महत्व ज़्यादा है कि आत्मा का? मन तो जड़ है, है ना, मन जड़ है, आत्मा चेतन है, और चेतन ही नहीं अनादि है, और अनादि भी कैसे? अक्षरातीत श्री राज्य की आह्लादिनी है। तो कीमत किसकी ज्यादा होनी चाहिए? लेकिन अच्छा, ज्यादा नहीं दे सकती, कम से कम बराबर तो इज्जत दीजिए। आत्मा की इज्जत मार्केट में कम हो रही है अभी, है ना। तो इसलिए आत्मरंजन पर विशेष ध्यान देना चाहिए। लेकिन ये सारी समझ कहाँ से आती है? प्रेम से। प्रेम जैसे ही होगा सारी समझ अपने आप आ जाएगी, कुछ सिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्रेम हो तो समय अपने आप निकल जाता है। जैसे यहाँ पर बहुत सारी युवा युवतियाँ भाई बहन बैठे हुए हैं, यदि आपको कोई लड़का पसंद आता है, वो भी आपको पसंद करता है, दोनों में आपस में फ़ोन नंबर एक्सचेंज होते हैं। अब उसके बाद की कहानी, इससे पहले भी 24 घंटे का ही दिन होता था आपके पास, और तब भी टाइम नहीं मिल पा रहा होता था कोई कई काम करने के लिए। अब नंबर एक दूसरे को देने के बाद भी काम उतना ही होता है, लेकिन बीच बीच में समय निकाल करके खाना खाया, हाँ तबीयत ठीक है, कोई परेशानी तो नहीं, ये सारी चीज़ें पूछते हैं कि नहीं पूछते? अच्छा, घर वालों से अगर परेशानी हो बात करने में तो कई बार लोग बाथरूम में घुस के भी बात कर लेते हैं, छत पे जाके बात करते हैं, अलग-अलग जगहों पे जा कर के बात करते हैं। मैंने एक बार देखा, समय तो नींद तो नहीं आ रही किसी को? जिसको नींद आए एक बार ऐसे आंख मल लेना, आज बंद नहीं कर रहा मैं। एक बार क्या हुआ कि आज से लगभग 7-8 साल पहले की घटना है, कुछ साहित्य की सेवा चल रही थी। अब ज्ञानपीठ सरसावा कितने लोग आए हैं? बहुत सारे लोग आए होंगे वैसे आप में से। तो हमें साहित्य को बाइंडिंग करने के लिए सहारनपुर में देना था किसी जगह पर, तो गाड़ी में बैठ करके गए। अब वो काफ़ी इंटीरियर इलाका पड़ता है जिस जगह पे जाना था। रात के लगभग 12:30 बजे का समय था। हम जब गाड़ी में गए ना, रास्ते में जा रहे थे, तो सामने एक गड्ढा आया। गड्ढा बचाने के लिए हमने अचानक से गाड़ी मोड़ी, तो वहाँ पर देखा हमने कि सड़क के किनारे जैसे प्लॉटिंग हो रही होती है ना, तो वो ईंट की छोटी-छोटी दीवार होती है, उस दीवार पर बैठ करके एक लड़का फ़ोन पे लगा हुआ था। अब उसको लगा कि जैसे हमने अचानक से गाड़ी मोड़ी तो उसको लगा कि शायद स्टीयरिंग फेल हो गया, तो बहुत तेज़ी से भागा। उसको देख करके मुझे एक चीज़ समझ में आई कि दुनिया में भले भले ही हम उसको मोह का नाम देते हो, लेकिन उसके लिए तो वो प्रेम था ना। तो लोग अगर प्रेमी या प्रेमिका से बात करने के लिए क्या-क्या नहीं करते, ठीक है। एक फ़ोटो देखी मैंने फेसबुक पे कि एक बंदा क्या कर रहा है, सूखा वाला कुआं होता है, बावड़ी होती है ना, बावड़ी में अंदर उतरने की सीढ़ी होती है, उस सीढ़ी में जा कर के बात कर रहा था, किसी ने उसकी फ़ोटो खींच करके फेसबुक पे डाल दिया। तो लोग कहाँ कहाँ से बहाना निकाल लेते हैं, तरीके निकाल लेते हैं। अच्छा, अब एक बात बताऊं, भाई बहन बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे कि किशोर किशोरी जो होंगे ना, अब पॉकेट खर्चा पहले भी मिलता था उतना ही, अब घर पे तो कह नहीं सकते, लड़का ये नहीं कह सकता कि पापा मेरी ना गर्लफ्रेंड हो गई है, अब थोड़ी सी पॉकेट खर्च बढ़ा दीजिए, पॉकेट मनी बढ़ा दीजिए, नहीं कह सकता। लड़की भी नहीं कह सकती। लेकिन उसके बाद भी प्रेमी प्रेमिका को गिफ्ट दिया जाता है कि नहीं दिया जाता है? उसी पैसे से बचा बचा करके। कैसे बचाता है लड़का, कैसे बचाता है लड़की, कैसे बचाती है, है ना? इसका मतलब क्या है कि जहां प्रेम आता है वहां किसी और ट्रेनिंग देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। बुद्धि अपने आप ही उस प्रेमी अथवा प्रेमास्पद को रिझाने के लिए अलग-अलग तरीके। वैसे तो मेरी माताजी ने आज दोपहर, अ, शाम के समय में कहा था कि जहाँ प्रेम है वहाँ दिमाग नहीं लगता, लेकिन मैं कहता हूँ कि जहाँ प्रेम होता है ना, सबसे ज़्यादा दिमा-, दिमाग वहाँ पे काम करता है।
तो जब ईमान और इश्क की बात आई तो जहां इश्क होगा, राज्य के प्रति और सुंदर साथ के प्रति सेवा करने के लिए बहाने अपने आप मिल जाएंगे। चंचल जी चोरी करके लाते थे कि नहीं लाते थे? मैं नहीं कह रहा हूं कि किसी सुंदर साथ के घर में जाना सेवा के लिए चोरी करना है, ऐसा नहीं। मैं सिर्फ एक बता रहा हूं कि सेवा का भाव हो तो वो चुराने के लिए किसी दूसरे के घर नहीं जाते थे, वो तो उन्हीं का खुद का घर था, चुपके से ले आते थे, उसको चोरी शब्द बताया गया है, वरना किसी के घर में चोरी करने के लिए नहीं जाना है। ठीक है, बस करना क्या है, राज्य के वाणी के प्रति दृढ़ ईमान लाना है तथा सुंदर साथ और राज्य के प्रति प्रेम लाना है। दो चीजें हो गई तो सेवा अपने आप ही, सेवा के अनेक तरीके सूझ जाएंगे, है ना। सेवा के अनेक तरीके हैं। अब आप में से कोई भी सुंदर साथ, ठीक है, अब तो मैं चर्चा समाप्त कर रहा हूँ राज्य की मेहर से, लेकिन इसके बाद भी किसी को भी लगे कि हमसे कोई सेवा नहीं हो सकती तो मैं आपको, चाहे कैसा भी सुंदर साथ हो, मैं आपको बताऊंगा कि आपसे क्या सेवा हो सकती है। सिर्फ इच्छा होनी चाहिए सेवा करने की। कहते हैं ना, जहां चाह है वहां राह। कहते हैं where there is will there is a way. जहां इच्छा होती है वहां उपाय अपने आप ही निकल जाता है। ठीक है, बस इतना ही कहते हुए मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। सब सुंदर साथ मिल करके चौपाई दोहराएंगे और भविष्य में पूरे जीवन बस इतना ध्यान रखेंगे कि वाणी पर ईमान और राज्य तथा सुंदर साथ के प्रति इश्क प्रेम को अपने हृदय में बसाना है। सब सुंदर साथ के साथ प्रेम का व्यवहार करना है और हृदय में भी वो प्रेम रखना है और सेवा में अपने जीवन को लगाना है। बस अब चौपाई दोहराइए। पीछे ईमान सब ल्यावसी,
पीछे ईमान सब लावसी,
ए जो चौदे तबक,
ए जो चौदे तबक,
अव्वल आकिन ब्रह्म सृष्टि का,
अवल आखिर ब्रह्म सृष्टि का,
जिनमें ईमान इश्क।
जिनमें ईमान।